नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं विटामिन b12 की कमी से बचने के लिए लोगों को अपनी डाइट में कौन-कौन फूड्स शामिल करने की जरूरत है जो विटामिन b12 से भरपूर हों। विटामिन b12 हमारे शरीर को कई खतरनाक बीमारियों से बचाने में मदद करता है। इसकी कमी से सबसे ज्यादा हमारे दिमाग और नर्वस सिस्टम पर असर पड़ता है। Vitamin B12 red blood cells को बनाने में भी अहम भूमिका निभाता है। अगर शरीर में विटामिन b12 की कमी हो जाए तो आपको हड्डी और जोड़ों से जुड़ी परेशानी, मानसिक समस्याएं और एनीमिया का खतरा हो सकता है। हालांकि खानपान का ख्याल रखने पर आप विटामिन b12 की कमी को आसानी से पूरा कर सकते हैं। ऐसे कई खाद्य पदार्थ हैं जो विटामिन b12 से भरपूर हैं। जानते हैं कौन सी चीजों में सबसे ज्यादा विटामिन b12 पाया जाता है और इससे शरीर को क्या फायदा मिलेगा। नंबर एक, शरीर में विटामिन b12 की कमी को दूर करने के लिए आपको रोजाना कम से कम दो अंडे जरूर खाने चाहिए। इससे विटामिन b12 की डेली की जरूरतों का करीब छियालीस प्रतिशत हिस्से को पूरा किया जा सकता है। नंबर दो, विटामिन b12 सोयाबीन में प्रचुर मात्रा में होता है। विटामिन b12 के लिए आप सोया मिल्क, टोफू या सोयाबीन का ऑयल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। नंबर तीन, खाने में दही जरूर शामिल करें। दही में विटामिन b2, B1 और b12 पाया जाता है। लो फैट दही से न सिर्फ विटामिन b12 की कमी को पूरा किया जा सकता है, बल्कि इससे पेट भी स्वस्थ रहता है। नंबर चार, ओट्स खाने के कई फायदे मिलते हैं। ओट्स से न सिर्फ वजन कम होता है, बल्कि भरपूर फाइबर और विटामिन्स मिलते हैं। ओट्स विटामिन b12 का अच्छा सोर्स है। ओट्स खाने से हेल्थ भी अच्छी रहती है। नंबर पाँच, आहार में दूध जरूर शामिल करें। दूध में ज्यादातर सभी पोषक तत्व पाए जाते हैं। दूध में अच्छी मात्रा में विटामिन b12 पाया जाता है। नंबर छह, खाने में पनीर से न सिर्फ प्रोटीन और कैल्शियम मिलता है, बल्कि विटामिन b12 भी भरपूर मात्रा में पाया जाता है। आप विटामिन b12 के लिए कॉटेज चीज का सेवन कर सकते हैं। वेजिटेरियन लोगों के लिए पनीर अच्छा ऑप्शन है। नंबर सात, विटामिन b12 के लिए आप खाने में ब्रोकली भी शामिल कर सकते हैं।
ब्रोकली में विटामिन बी नौ यानी फोलेट भी अच्छी मात्रा में होता है। इससे शरीर में हीमोग्लोबिन की मात्रा बढ़ती है। नंबर आठ, नॉनवेज खाने वाले लोगों के लिए विटामिन b12 के कई ऑप्शन हैं। आप खाने में झींगा मछली और साल्स फिश को जरूर शामिल करें। इससे विटामिन b12 और विटामिन ई भी अच्छी मात्रा में मिलता है। नंबर नौ, डाइट में चिकन शामिल कर आप विटामिन b12 की कमी को पूरा कर सकते हैं। चिकन में विटामिन b12 और विटामिन बी नौ पाया जाता है। चिकन से आप विटामिन b12 की डेली की जरूरतों को पूरा कर सकते हैं। नंबर दस, मशरूम को विटामिन b12 का अच्छा सोर्स माना जाता है। मशरूम में विटामिन b12 के अलावा प्रोटीन, कैल्शियम और आयरन भी अच्छी मात्रा में पाया जाता है। इसके अलावा मशरूम में घुलनशील बीटाग्लूकन होता है, जो स्वास्थ्य के लिए बहुत फायदेमंद होता है। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपको और भी स्वस्थ रहने की जानकारी मिलती रहे। धन्यवाद।